यह दैट इस भी ऑप्शन सही है नेक्स्ट वीडियो पॉच करो है स्वाल करने की कोशिश करो कि यह थर्मोडाइनिक्स प्रोसेस साइकलिक प्रोसेस है यह बीसी डीसी यह से आगए जल्द जल्द करो वर्क डेन बाइद गैस इन साइकलिक प्रोसेस अब हम सब को पता कि एरिया निकालने के ट्राइंगल इसी का वर्क डन देता है अब आप कॉमन सेंस की बात है देखने से लग रहा है कि एक एरिया यह है और एक एरिया यह है दो एरिया है यह जो एरिया है समझना पहला वाला जो एरिया है यह लोर एरिया वह क्या है क्लॉक वाइज है देख र 2 v or minus v 2 b minus v और इसका height ये जाए गा 2p minus P तो ये जाएगा इतना plus P b इसमेवर्क दन अब ये जो है दूसरा वाला वो process ऐसे है top वाला ये वाला ये देखो ऐसे जा रहा है तो येंटिकलॉक वाईज है तो इसमेवर्क दन निगेटी वाएगा तो मान लो work done, इसमें w1 हुआ, इसमें w2 हुआ, तो work done इस वाले process में base of the triangle, base of triangle y है 1 by 2, v, 2b minus bb, height of the triangle, ये वाली जो height है, तो 3p और minus 2p, that is p, तो ये इतना negative आएगा, हम सब को पता, तो दोनों को जोड़ दोगे तो work done, 0 आ जाएगा, तो ये बात हमेशा याद रखो, तो कि pv diagram में work done जो होता है, वो cyclic तो होता, पर अगर anti clockwise है, तो work done negative होता है, अगर clockwise है, तो work done positive होता है, और area बढ़ा होगा, तो work done जादा होगा, area बताता है work done,